आप कितने साल से रह रही हैं अम्मा यहाँ?
मेरी तो ज़िंदगी यहीं निकल गई।
आपको किसी योजना का अभी तक लाभ मिल पाया है?
जी नहीं।
आगे गरीबी है, खाने को नहीं था तो कहाँ से पढ़ाते।
स्कूल है पर उतनी वो नहीं है।
आज हमारी खास रिपोर्ट जमाने की जंजीरों में जकड़ी उन बेटियों की है जो सिर्फ ना बेटियां हैं बल्कि समाज और देश का भविष्य भी हैं। बेटियां भी बेटों से कम नहीं, बेटियों पर तो शोषण रोज होता है। बेटी बचाओ बेटी बचाओ हर इंसान बिलख कर रोता है। बेटियों की पढ़ाई को लेकर आज भी देश में कुरीतियां जब जब होती हैं तो राजनीति बीच में आ ही जाती है। जी हाँ, बेटी वो ताकत है जो उजड़े घर को मजबूती देती है, लेकिन क्या ये महज भर है? क्योंकि जो तस्वीरें आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं, इन तस्वीरों में बेटियों का वो दर्द छिपा है जिसके लिए योजनाएं तो बनती हैं, लेकिन ये योजनाएं सिर्फ गुलाबी नारों के बीच ही गूंज कर रह जाती हैं। पौश इलाके में रहने वाली बेटियां तो हर तौर तरक्की से मजबूत रहती हैं, लेकिन slum इलाके में रहने वाली बेटियों की सुध कोई नहीं लेता, क्योंकि इनकी गिनती सिर्फ वोट बैंक के लिए ही होती है। कोई बेटी आर्थिक लाचारी के चलते पढ़ाई छोड़ देती है तो किसी के पढ़ाई के लिए जागे अरमान पारिवारिक तंगी के आगे दम तोड़ देते हैं। ऐसी बेटियों की आवाज़ उठाने के लिए NewZ World India ने बीड़ा उठाया है। इसी का रियलिटी चेक करने के लिए सबसे पहले NewZ World India की टीम पहुंची दिल्ली के बाटला हाउस और बच्चों से बात की संवाददाता नेहा परिहार ने। नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India. मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। इस वक्त हम मौजूद हैं बाटला हाउस में और आज अपने इस स्पेशल प्रोग्राम में हम बात करेंगे बेटियों के बारे में, बेटियों की शिक्षा के बारे में। इनके लिए तमाम योजनाएं बनाई जाती हैं, जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, सुकन्या और भी योजनाएं सरकार द्वारा बनाई जाती हैं, लेकिन उस पर काम हो रहा है या नहीं हो रहा है, उन सुविधाओं का इनको लाभ मिल रहा है या नहीं, ये सब हम जानेंगे। हम इस वक्त एक एनजीओ में मौजूद हैं, शिखर एनजीओ है। यहाँ पर बच्चियों को लेकर काम किया जाता है, उनकी पढ़ाई को लेकर उन पे काम किया जाता है, उनको कैसे आगे बढ़ाए, इन सारी चीज़ों को हम जानेंगे। इनसे बच्चों से, यहाँ मौजूद बच्चों से बात भी करेंगे। बेटा, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम निदा है।
निदा है। कब से आ रहे हो यहाँ पे, क्या कर रहे हो अभी आप यहाँ पे, क्या कर रहे थे?
यहाँ पे मैं पेंटिंग कर रही थी।
पेंटिंग कर रहे थे। कब से आ रहे हो यहाँ पे पढ़ने?
यहाँ पे मुझे दो तीन साल हो गए।
दो तीन साल हो गए हैं। क्या क्या सीखा अभी तक?
यहाँ पर मैं सिलाई भी सीखती हूँ और ट्यूशन भी पढ़ने आती हूँ और वो सिपारा।
अच्छा, बड़े होके क्या बनना है आपको?
डॉक्टर।
डॉक्टर बनना है। उतनी पढ़ाई कर लेते हो?
कर लेंगे।
घर में और कौन कौन आता है आपको? कहाँ कौन से एरिया से आते हो?
जाकिर नगर।
जाकिर नगर। ठीक है। बेटा आपका नाम क्या है?
मेरा नाम अलीशा है।
अलीशा, नाम तो बहुत प्यारा है। कब से आ रहे हो यहाँ पे?
मुझे भी इनकी बहन हूँ, इसलिए इनके साथ से ही आ रही हूँ।
इनकी बहन हो, इनके साथ से ही आ रहे हो। क्या बनना है बेटा आपको?
मुझे टीचर बनना है,
किस तरह का टीचर बनना है?
जो कि बच्चों को अच्छे से पढ़ाए और उन्हें बड़ा बनाए।
हाँ। पढ़ाए और बड़ा बनाए।
बड़ा मतलब कि बड़ा बनाकर उन्हें उनके सपने पूरे करवाए।
अच्छा, आपके सपने हैं टीचर बनने के और आप सब बच्चों को पढ़ा के उनके सपने पूरे करेंगी।
हाँ।
कौन सा सब्जेक्ट ज़्यादा अच्छा लगता है?
मुझे लगता है मैथ्स। बड़े होके जिस चीज़ में मुझे अच्छे से मतलब जो कि चीज़ अच्छे से अच्छी लगेगी उसी चीज़ की बनूँगी।
हम्म। अरे वाह, नाम क्या है बेटा आपका?
फराज।
फराज, कहाँ से आते हो?
जाकिर नगर।
कितनी दूर है यहाँ से?
थोड़ा दूर नहीं है।
थोड़ा दूर नहीं है कि थोड़ा दूर है?
थोड़ा दूर है।
क्या बनना है बड़े होके?
डॉक्टर।
डॉक्टर बनना है। और अभी क्या कर रहे थे यहाँ पे?
मैं वो बना रहा था।
क्या
स्माइल।
स्माइल बना रहे थे? सबसे ज़्यादा अच्छा सब्जेक्ट कौन सा लगता है?
मैथ्स।
मतलब बस यहाँ पे आते हो, मैम पढ़ाती है उतनी पढ़ाई है, घर जाके भी पढ़ते हो?
घर जाके पढ़ते हैं, यहाँ पर कंप्यूटर सीखते हैं और फिर ट्यूशन में पढ़ते हैं।
पापा मम्मी परमिशन देते हैं, सपोर्ट करते हैं पढ़ने के लिए?
यस। यस।
ऐसा तो नहीं बोलते हैं क्या करोगे पढ़ लिख के, छोड़ो घर के काम करो या कमाने जाओ कहीं?
नहीं।
सपोर्ट करते हैं पूरा?
यस।
और इस समय एक छोटे नवाब हमारे बीच और मौजूद हैं। बेटा आपका नाम क्या है?
मोहम्मद अयान।
मोहम्मद अयान। कितने साल के हो गए आप कम से कम?
टेन।
टेन इयर्स ओल्ड हो। कब से आ रहे हो यहाँ पे?
आज आया है।
आज आए हो। इससे पहले पढ़ाई कैसे करते हो?
इससे पहले मैम मैम पढ़ाई पढ़ाती है तभी हम याद करते हैं।
हाँ हाँ, बस मैम पढ़ाती है और आप याद करते हो? याद करते हो या नहीं करते हो?
याद करते हैं मैम सुनती भी है।
मैम सुनती हैं। अच्छा ये बताओ, जब सुना नहीं पाते हो तो क्या मैम की पिटाई भी पड़ी है?
पढ़ी है।
कितनी सारी, ज़्यादा या कम?
ज़्यादा।
उसके बाद पढ़ाई में मन लगा या नहीं लगा?
लगा।
कि पिटाई से डर गए, अरे मैम तो मारती ही है।
पढ़ाई से डर नहीं लगता हमें पढ़ाई से अच्छा लगता है।
पिटाई से डर नहीं लगता, पढ़ाई अच्छी लगती है। तो क्या बनोगे बड़े होके बेटा?
हम डॉक्टर।
डॉक्टर बनोगे? किनका इलाज करोगे?
सीता भी तो ऐसा मरीज।
बड़े बड़े लोगों का करोगे या फिर फ्री में इलाज करोगे?
फ्री में नहीं।
पैसे कमाओगे?
यस।
उसके बाद इतने सारे पैसे का क्या करोगे?
एक स्कूल बनाएंगे।
स्कूल बनाओगे? और स्कूल स्कूल में भी बच्चों से पैसे लोगे?
नो।
वहाँ पे फ्री में पढ़ाओगे?
यस।
डॉक्टर भी बनोगे, स्कूल भी चलाओगे? हाँ।
यस।
और घर में कौन कौन रहता है?
मैं रहता मेरी बहन बड़ी बहन मेरा छोटा इससे मुझसे बड़ा भाई एक मुझसे छोटी बहन उससे भी सबसे छोटी बहन।
हम्म। अरे बाप, कितने काउंट करके बताना कितने हो गए? फिंगर पे काउंट करके बताना कितने भाई बहन हो गए?
फाइव।
फाइव हो गए।
तो केवल आप पढ़ते हो या सब पढ़ते घर में?
सब।
सब पढ़ते हैं। कहाँ जाते हैं पढ़ने के लिए? स्कूल में जाते हैं या फिर केवल जो यहाँ पे आते हो पढ़ने, ऐसे एनजीओ में ऐसे ट्यूशन पढ़ने आते हो बस?
स्कूल बंद हो जाए इसलिए ट्यूशन जाता है।
स्कूल बंद हो गया, स्कूल खुले थे तो स्कूल जाते थे?
यस।
पढ़ाई सच्ची में करते हो या बस दिखा रहे हो?
करते हैं।
पक्का ना? एबीसीडी आती है?
आती है।
सुना दो।
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Very good. लेकिन वो क्यों फिर से बोलना, क्यों क्यों?
Q Q.
बच्चे भले ही छोटे हैं, बच्चे मन के सच्चे, लेकिन उनके सपने बहुत बड़े हैं। किसी को डॉक्टर बनना है, किसी को टीचर बनना है, किसी को बहुत सारी समाज सेवा करनी है और किसी को खूब सारे पैसे कमाने हैं। एक बच्चा और मौजूद है हमारे बीच। क्या नाम है बेटा आपका?
मेरा नाम गुफरान खान है।
कहाँ से आते हो?
जाकिर नगर से।
जाकिर नगर से। सब जाकिर नगर के ही है क्या?
यस।
और अच्छा, क्या सबसे अच्छा क्या लगता है, सब्जेक्ट कौन सा प्यारा है आपको?
मैम क्या?
सब्जेक्ट आपको कौन सा सबसे अच्छा लगता है पढ़ने में?
मुझे सारे सब्जेक्ट अच्छे लगते हैं। मैं बड़े होकर डॉक्टर बनना चाहता हूँ। मुझे मैं दूसरों का, फ़कीरों का, इनका इलाज मुफ़्त में करना चाहता हूँ।
अब आगे बढ़ेंगे और जानेंगे इस बच्ची से। क्या नाम है बेटा आपका?
नेहा।
नेहा नाम है। नेहा नाम मेरा भी है। क्या पढ़ रहे थे यहाँ पे आप?
यहाँ पे मैं अभी नैतिक कहानियाँ से पढ़ रही थी।
कैसे पढ़ रहे थे?
इसमें वीडियो आ रही थी तो इसके नीचे लिख करके आ रहा था, वही पढ़ रही थी।
पढ़ना हिंदी आता है पढ़ना आपको?
Yes ma'am.
कब सीखा, अभी सीखा है या कब से आ रहे हो यहाँ पे?
छः महीने हो गए।
छः महीने हो गए। मैम कैसे पढ़ाती है यहाँ पे?
बहुत अच्छा।
बहुत अच्छा, या फिर बस काम चलाओ पढ़ा देती
नो मैम, बहुत अच्छा पढ़ाती हैं।
हैं? घर में कितने लोग हैं?
तीन।
तीन। सब पढ़ते हैं? छोटे भाई बहन हैं?
नो मैम, सिर्फ मैं हूँ, मेरी मम्मी और पापा।
अच्छा, और क्या काम करते हैं पापा आपके?
टेलर है।
टेलर हैं। कहाँ पे?
गोविंदपुरी में।
गोविंदपुरी में। तो अभी तक आपको क्या क्या पढ़ने को मिला है, सीखने को क्या क्या मिला है?
बहुत कुछ, जैसे कि my self, vowels, consonant, व्याकरण, संज्ञा और भी बहुत सारी चीज़ें मैम ने हमें पढ़ाया है और सिखाया है।
मतलब बड़े होके टीचर बनना है। कौन से सब्जेक्ट है टीचर बनोगे?
इंग्लिश।
क्या पढ़ाओगे बच्चों को?
English subject.
अच्छा, स्कूल में जाके या फिर अपना कुछ खोलोगे? ऐसा ढेर सारे पैसे कमाने हैं या फिर बच्चों को पढ़ाना है?
बच्चों को पढ़ाना है।
जब तक पैसे नहीं होंगे तो पढ़ाओगे कैसे?
मैम पहले हमें पूरे स्कूल, कॉलेज, स्कूल करना है पहले तो, फिर जा कर के हम टीचर बनेंगे।
हम्म, तब जाके टीचर बनोगे। उसके लिए तैयारी पूरी है?
Yes ma'am.
घर से सपोर्ट मिलता है पापा मम्मी का?
Yes ma'am.
ऐसा तो नहीं है कि नहीं ठीक है रहने दो, टीचर क्या बनना, घर पे रहो काम करो?
नो मैम, हमारे पापा ने कह रखा है कि तुम्हें जो बनना है मैं तुम्हें बनाऊंगा।
एक और छोटे नवाब यहाँ पे है। बेटा नाम क्या आपका?
मोहम्मद अरसलान।
क्या सबसे अच्छा लगता है सब्जेक्ट में आपको?
इंग्लिश।
इंग्लिश। अच्छा, कब से आ रहे हो यहाँ पे आप?
एक साल हो गया।
एक साल हो गया। एक साल में सीखा क्या क्या?
मैम यहाँ पे कंप्यूटर में जो मैम आता है ना फ़र्स्ट क्लास से इसमें छः सिक्स क्लास तक है।
हाँ।
वो उसमें जो काम करके मैम को दिखाते हैं, फिर देती हैं, फिर करते हैं काम, फिर फिर एक घंटा पढ़ते हैं, फिर स्कूल जाते हैं।
हम्म।
अब स्कूल बंद है, इसीलिए तो ट्यूशन जा रहे हैं बाजी के पास पढ़ने, मैम पढ़ाती हैं।
अच्छा, मैम अच्छा पढ़ाती कि नहीं?
अच्छा पढ़ाती हैं।
बड़े होके क्या बनना है?
हाँ डॉक्टर।
डॉक्टर ही बनना है। पढ़ा तो मैम रही है टीचर, आपको डॉक्टर क्यों बनना है ये अच्छा बताओ।
डॉक्टर इसलिए बनना है क्योंकि मुझे सबकी मदद करनी है बड़े होके।
कैसे मदद करोगे?
जैसे गरीब कोई है, उसका, उसकी दवाई ववाई करके दवाई देना, जिसको किसके, किसी के पास पैसा नहीं है, कोई गरीब है तो मैं दवाई इलाज करना।
हम्म। इलाज। आपकी यहाँ पे सबसे फेवरेट मैम कौन सी है?
महजबीन मैम।
क्यों वो इतनी फेवरेट क्यों है? डांटती नहीं है?
डांटती हैं।
हाँ, तो फिर
ऐसे।
पढ़ाती अच्छा है।
हम्म।
और ये मैम?
इन्हीं का नाम है महजबीन मैम।
अरे बाप, इन्हीं का नाम है। बच्चे भले ही छोटे हैं लेकिन इनके हौसले बहुत बड़े हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ मौजूद मैडम से और जानेंगे क्या-क्या फैसिलिटीज़ यहाँ पे हैं। मैम आपका नाम क्या है?
मेरा नाम महजबी है और यहाँ की फैसिलिटीज़ की बात करें तो आप देख रहे हैं कितनी छोटी जगह में इतनी सारे हमने बच्चों को एडजस्ट किया हुआ है। तो ये सिर्फ इसीलिए है क्योंकि हमें बच्चों को बहुत अच्छे से एजुकेट करना है। हम इनको यहाँ ना सिर्फ ये वोकेशनल ट्रेनिंग या स्किल डेवलपमेंट सिखाते हैं, बल्कि हम इन्हें ट्यूशन भी देते हैं। इनको हम पार्क वगैरह भी लेके जाते हैं ताकि इनके सारे डेवलपमेंट अच्छे से हो सकें। इनको हम प्लांटिंग वगैरह भी करवाते हैं, इनको ट्यूशन का भी पढ़ाते हैं। स्कूल की जो अभी तो फ़िलहाल आपको पता ही कोविड की वजह से स्कूल सारे बंद हैं, तो सारे बच्चे वहीं आते हैं पढ़ने के लिए। तो थर्टी थर्टी के स्लॉट्स हैं हमारे, हम बच्चों को अच्छे से पढ़ा लेते हैं, इंग्लिश, हिंदी, उर्दू सब कुछ। उसके अलावा हम यहाँ पर लेकर आते हैं और यहाँ पर इन्हें कंप्यूटर वगैरह सिखाते हैं ताकि इन्हें आगे चल के कोई प्रॉब्लम ना हो।
ये जो आप एजुकेशन देती हैं इसके चार्जेस लेते हैं आप लोग या फ्री में होता है? सरकार के द्वारा जो फंड मिलता है उससे चलता है ये सब?
मैम ये तो सर बताएंगे क्योंकि लेकिन हमें जो है हम इन्हें फ्री ऑफ कॉस्ट दे कॉस्ट देते हैं सब कुछ। वहाँ पर हमारे यहाँ बुक्स प्रोवाइड हैं, स्टोरी बुक्स हैं, पूरी स्टेशनरी सब कुछ सर प्रोवाइड करते हैं हमें। हम बच्चों से कुछ नहीं लेते, सिर्फ हमें बच्चों को पढ़ाना होता है और कुछ नहीं। बच्चे टाइम से आ जाते हैं और टाइम चले जाते हैं। दो दो घंटों का हमने स्लॉट रख रखा है।
अच्छा, सपोर्ट मिलता है फैमिली जो बच्चे आते हैं slum एरिया से आते हैं, इनके पेरेंट्स का सपोर्ट मिलता है या?
हाँ मैम इनके पेरेंट्स का सपोर्ट है तभी बच्चे आज आपको यहाँ देखने के लिए मिल रहे हैं, वरना यहाँ नहीं होते बच्चे। और ऊपर से हमारे यहाँ जो बच्चे आते हैं ज़्यादातर उनके पेरेंट्स या तो आ, सारे ही गरीब हैं, जैसे कि आप कह सकते हैं कोई सब्ज़ी बेचता है, कोई टेलर है, कोई आ, मतलब तो ऐसे सामान है, कोई बच्चा बड़े घर का नहीं है। इसलिए हमने अपने एरिया, हमने अपने सेंटर में ऐसे ही बच्चे रखे हैं जो सिर्फ slum एरिया से बहुत ज़्यादा गरीब हो, जिनको मदद की बहुत ज़रूरत हो।
इन छोटे बच्चों के भविष्य के लिए एनजीओ लगातार कोशिश कर रहा है। सरकार की योजनाएं इनको इतनी पता है या नहीं पता है, उससे इतना फ़ायदा मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, लेकिन ये अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इन बच्चों का भविष्य अच्छा हो और उज्जवल हो।
अभी हमने यहाँ छोटे-छोटे प्यारे-प्यारे बच्चों से बात की। अब हम शिखर एनजीओ के फाउंडर नदीम जी से बात करेंगे। सर, पहले तो आपका तहे दिल से शुक्रिया कि आप इतनी अच्छी मुहिम पर काम कर रहे हैं, बच्चों को, बेटियों को शिखर तक ले जा रहे हैं। सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि आपको इंस्पिरेशन कहाँ से मिली, क्योंकि आज के टाइम में लोग डॉक्टर, इंजीनियर ऐसा बनना चाहते हैं और आप समाज सेवा का इतना अच्छा काम कर रहे हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया। अ, असल में हम लोग जब स्कूल में पढ़ते थे तो वहाँ पे हम देखते थे कि फैसिलिटीज़ बहुत कम हैं और आजकल का ज़माना जो है टेक्नोलॉजी का ज़माना है। तो जब हम लोग स्कूल से कॉलेज में आए तो हम लोगों ने अ, मिलकर एक ग्रुप बनाया और उसमें हम लोगों ने कोशिश करी कि हम बच्चों को किसी तरह एजुकेशन के लिए सपोर्ट करें, जिन बच्चों के पास फैसिलिटीज़ नहीं है। और बच्चे जो हैं बहुत ब्राइट इस अपने रिजल्ट्स के साथ हमारे पास हम देखते थे कि वो मार्केट में हैं, लेकिन उनको आगे पढ़ाई के लिए मौके नहीं मिल रहे। तो वीरेंद्र सहवाग जो क्रिकेटर हैं मशहूर, वो और हम सब लोग बैचमेट हैं जामिया यूनिवर्सिटी से। तो हम लोगों ने इस ग्रुप के तहत बच्चों को हम लोगों ने स्कॉलरशिप देनी शुरू करी। हम जब तक के अपनी कम्युनिटी को या हम सोसाइटी को एक डेवलप सोसाइटी नहीं बना सकते जब तक के समाज के हर तबके को साथ लेके ना चलें। और यहाँ पर जो बच्चे जिस कम्युनिटी के हमारे पास आते हैं इनको फैसिलिटीज़ बिल्कुल नहीं मिलती हैं। तो हमारा प्राइम ऑब्जेक्टिव था कि हम इन बच्चों को कंप्यूटर एजुकेशन, एजुकेशन और वोकेशनल ट्रेनिंग से जोड़ें ताकि ये बच्चे भी तरक्की करें और हम सब मिलकर एक बेहतर हिंदुस्तान की बुनियाद रखें।
सर, जैसे आपने बताया कि इन बच्चों की भविष्य के लिए आपने इतना अच्छा कदम उठाया, क्या इनके परिवार से भी सपोर्ट मिलता है? कितनी मुश्किलें आई आपको यहाँ तक लाने में?
देखिए, परिवार की अगर सपोर्ट नहीं होगी तो ये बच्चे यहाँ नहीं आ सकते। तो हम जब पेरेंट्स के साथ बात करते हैं, हमारे टीचर्स वहाँ पे जाते हैं, उनसे मिलते हैं, उनको काउंसिल करते हैं कि भाई अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा भी एक आगे चल के एक बड़ा आदमी बने, बेहतर आदमी बने और अच्छे से अपनी ज़िंदगी को गुजारे, तो वो हमारी सपोर्ट में आते हैं। और बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे हैं जिनको अवेयर करने के बाद वो और ज़्यादा हमें सपोर्ट करते हैं, जिससे हम इन बच्चों को अच्छे से पढ़ा पाते हैं।
अच्छा, जैसा कि कोरोना टाइम चल रहा है, महामारी एकदम फैली हुई है, स्कूल बंद है सारी और ऑनलाइन सिस्टम किया है, इन बच्चों के लिए क्या चीज़ें आप कैसे इनको मेंटेन करते हैं, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस तो ये नहीं कर सकते हैं, कैसे मेंटेन करते हैं?
देखिए, काफ़ी सेंटर्स में हम लोगों ने सोशल डिस्टेंसिंग के साथ इनके ऑनलाइन क्लासेस का इंतज़ाम किया हुआ है। और जैसे बच्चे घर में अपने मोबाइल के ज़रिए, टैब के ज़रिए या लैपटॉप में पढ़ रहे हैं, हम उतनी फैसिलिटीज़ तो नहीं इनको प्रोवाइड कर पा रहे हैं, लेकिन हम अपने सेंटर्स पे बुलाकर सोशल डिस्टेंसिंग के साथ प्रॉपर जो गवर्नमेंट की गाइडलाइन है उनको हम फॉलो करते हैं और उसके साथ बच्चों को हम लोग पढ़ा रहे हैं ताकि इनका नुकसान ना हो और ये भी एजुकेशन से जुड़े रहें। क्योंकि जिस सोसाइटी, जिस कम्युनिटी से ये लोग आते हैं वहाँ पे डिस्ट्रैक्शन बहुत है अगर पढ़ाई को लेके ख़ास तौर पे। तो इसलिए हमारी ये कोशिश रही कि हम इनको सोशल डिस्टेंसिंग के साथ यहाँ बुलाते हैं और पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करके इनकी कोशिश करते हैं कि किसी तरह की इनको कोई प्रॉब्लम हमारी तरफ से ना आए।
अभी तक आपके सेंटर से कौन सा ऐसा बच्चा निकला होगा या कितने बच्चे ऐसे निकले होंगे जो अभी किसी अच्छी जगह पे हैं?
देखिए, हमारे यहाँ सैकड़ों की तादाद में हमारी जो है बेनिफिशरीज़ हैं जो बहुत ही सक्सेसफुल हैं अपनी लाइफ में। और हमारे क्योंकि डिफरेंट प्रोजेक्ट्स चलते हैं तो ये तो एक बहुत बेसिक सा प्रोग्राम है जिससे ये अपनी एजुकेशन को हेल्प लेते हैं। उसमें जो सॉफ्टवेयर अभी आप यहाँ पे देख रहे हैं बच्चों को, इसके अलावा हमारे पास ड्रॉप आउट्स के लिए स्कूल है जिसमें हमारे पास लड़कियाँ आती हैं, वोकेशनल ट्रेनिंग है, तो वो हमारी सक्सेस स्टोरीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसमें लोग मैनेजर हैं, अपने ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हैं, नौकरियाँ कर रहे हैं, ख़ासतौर पे मीडिया के बच्चे हमारे पास बहुत हैं जो मीडिया लाइन में काम कर रहे हैं। तो इस तरह की सक्सेस स्टोरी की अगर हम बात करें तो मुझे लगता है दस से बारह हज़ार होंगी, क्योंकि बीस साल पुराना ये ऑर्गेनाइजेशन है और हर साल कुछ ना कुछ नया हमारे बच्चे करते हैं।
सर, आपसे ये भी जानना चाहूँगी, आपका एनजीओ बड़े स्तर पे काम कर रहा है, कौन-कौन से जगह है, ऐसी कौन-कौन सी जगह है जहाँ पे आप बच्चों को शिक्षा दे रहे हैं?
शिखर ऑर्गेनाइजेशन जो है इस वक्त सात स्टेट में काम कर रही है और तकरीबन हमारे अट्ठाईस तरह के प्रोजेक्ट जो हैं डिफरेंट स्टेट में चल रहे हैं। उसमें मेनली उत्तराखंड, दिल्ली, हरियाणा, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश और कर्नाटका हैं। और यहाँ पे हमारी कोशिश रहती है शिखर की कि हम लोग ग्रास रूट लेवल पे काम करें, क्योंकि जहाँ ग्रास रूट से उठ के बात होती है, जब तक आप बच्चों को बेसिक्स नहीं सिखाएंगे उनको कैसे पता लगेगा कि आगे क्या काम हो रहा है। तो शिखर की ये एक्सपर्टीज़ है कि हम लोग ग्राउंड रियलिटी से जुड़कर काम करते हैं और ग्राउंड वर्क करने पे ज़्यादा यकीन रखते हैं, ताकि बच्चों को लाइफ में आगे ज़्यादा सक्सेस मिले और ये अपना रास्ता तय कर पाएँ।
तो सर, यहाँ पे और कौन-कौन से आपके एनजीओ हैं, उसकी ब्रांच है, कहाँ कहाँ पे होगी?
आ, दिल्ली में तो हम लोग मेनली जामिया नगर में काम कर रहे हैं, तुगलकाबाद एक्सटेंशन में काम कर रहे हैं, ओखला इंडस्ट्रियल एरिया में हमारे सेंटर्स हैं। साथ ही साथ हम लोग हरियाणा में जो कि दिल्ली एनसीआर में आता है वहाँ पे हम लोग काम कर रहे हैं और हमारा जितना भी काम है वो बच्चों और महिलाओं के डेवलपमेंट के लिए है।
चलिए हम चलेंगे, सर ने जहाँ जहाँ बताया है उनकी एनजीओ काम कर रही है, हम जानेंगे उन सेंटर्स के क्या हाल हैं, क्या-क्या सुविधाएं उनको मिल पा रही हैं। उसके बाद हमारा अगला मिशन था जाकिर नगर। यहाँ की हकीकत भी सरकार के सारे वादों दावों की पूरी तरह से पोल खोलती नजर आई। यहाँ भी बेटियां तालीम तो लेना चाहती हैं, लेकिन तालीम के मंदिर की छत इन बेटियों से कोसों दूर है। सकरी गलियों से निकलते हुए हम फाइनली अगली मंजिल पर आ गए हैं। यहाँ पर देखिए लड़कियां भी हैं, बच्चियां भी हैं, महिलाएं भी हैं। इनकी, इनके हौसले भी बुलंद हैं, इनकी मेहनत भी। नाम क्या है आपका?
महक।
महक, कहाँ से आते हो आप?
हम इसी गली में से आते हैं, सामने से।
कब से सिलाई सीख रहे हो? क्या क्या बनाया आपने?
हमने बहुत सारी चीज़ें बनाई है और तीन महीने हो जाएंगे मैं यहाँ।
तीन महीने हो जाएंगे। क्या क्या बनाया? अभी कुछ बना रहे हो आप?
हाँ।
दिखाओगे?
हाँ, जब बन जाएगा दिखा देंगे।
अभी क्या, अभी बनाना स्टार्ट किया? कि बना क्या रहे हो आप?
नेहरू कुर्ता बना रहे हैं हम।
नेहरू कुर्ता बना रही हैं। अच्छा, बड़े होके आगे आप क्या बनना चाहेंगी? इसी में, इसी फील्ड में जाएंगी?
यहाँ मेरा सपना है कि हम लेडीज़ टेलर की दुकान खोलें।
लेडीज टेलर की दुकान।
और, और साथ में भी बहुत सारे लोग हैं। आप क्या बना रही हैं? आपका नाम क्या है?
मेरा नाम फ़िज़ा है, मैं भी नेहरू नेहरू कुर्ता ही सिल रही हूँ।
अभी क्या सिलाई में नेहरू कुर्ता सिखाया जा रहा है बनाना?
हाँ, अभी सिलेबस जैसे दे रखा है, जैसे जिस लेवल पे आते रहते हैं वैसे सीखते रहते हैं।
कितना टाइम हो गया है यहाँ पे?
मुझे भी तीन महीने होने वाले हैं।
तीन महीने होने वाले हैं। ये कोर्स के चार्ज भी लिए हैं आपने करने के लिए?
नहीं, मैंने नहीं लिए, बस जब एडमिशन हुआ था तब हंड्रेड रुपीज़ लिए थे।
हंड्रेड रुपीज़ लेके एडमिशन होता है यहाँ पे।
हाँ।
बेटा आपका नाम क्या है?
निदा।
निदा नाम है आपका। कब से सिलाई सीख रहे हो यहाँ पे?
तीन महीने हो जाएंगे बीस तारीख को।
बीस तारीख को तीन महीने हो जाएंगे। क्या क्या सीखा आपने अभी तक?
यहाँ पे मैंने नहर, अनारकली और अम्ब्रेला स्कर्ट, स्कर्ट, कोटी बहुत सब सीख लिया।
बड़ा क्यूट सा है ये अनारकली। कितना टाइम लगा?
एक दिन में बना लिया था यहाँ पर। एक
एक दिन में बना लेता है। कैसा सिखाती है मैम लोग?
अच्छा सिखाती हूँ।
आप कब से कर रही हैं यहाँ पे?
मुझे तीन महीने हो जाएंगे बीस तारीख को।
सबको तीन महीने हो जाएंगे। नाम क्या है आपका?
अनमता।
कहाँ से आते हो?
इधर ही दो पीछे गली से आती हूँ मैं।
पीछे गली से आते हो। क्या क्या सीखा है आपने?
मैंने अभी नेहरू वो अनारकली सीख लिया है, कोटी और कमीज़ और सहमीज़ ये सब सीख लिया मैंने।
छोटा छोटा ही बनाते हो या फिर बड़ा बड़ा भी बनाते हो?
छोटे छोटे भी बना रहे हैं अभी, जो सीख रहे हैं अभी।
आपका नाम क्या है?
साहिबा।
कहाँ से आती हैं आप?
हम तैंतालीस से आते हैं, ये पीछे वाली गली है।
पीछे वाली गली से आती है। क्या बना रही है मैम?
मैम हम कमीज़ बना रहे हैं।
दिखाइएगा जरा।
ये कमीज़ बना रहे हैं, पर इससे पहले हमने धोती शलवार बनाई थी।
यहाँ पे एडमिशन आपने लिया, कोई फीस वगैरह आपको देनी पड़ी है?
नहीं, हंड्रेड रुपीज़ सिर्फ।
कितने महीने हुए आपको?
हमें एक महीना ही हुआ है, क्योंकि नवंबर में आए थे हम।
अच्छा, आप बड़े होके क्या बनना चाहते हो ऐसे?
वैसे तो हम फैशन डिज़ाइनर, क्योंकि ये सीख रहे हैं, इसकी मतलब जो जो कोर्स करेंगे उसी हिसाब से हम बनना चाहेंगे।
यहाँ पे कोई सिलेबस भी है?
जी वो रहा, वो चार्ट पेपर लगा।
कहाँ पे? चार्ट पेपर पे सिलेबस पूरा लगा हुआ है। क्या क्या बनाना है, क्या क्या बनाएंगे कपड़ों में, सारे सिलेबस में लिखा हुआ है। कितने महीने का कोर्स होता है ये? तीन महीने। तीन महीने का। आप लोग जिनको तीन महीने हो गए उनके तो कोर्स कंप्लीट हो गए होंगे फिर। नाम क्या है आपका?
मोइज़ा।
मोइसा, कितने टाइम हो गया आपको सीखते हुए यहाँ पे?
थ्री मंथ होने वाले हैं।
क्या क्या बनाया आपने? ये बना क्या रहे हो आप, दिखाना जरा।
अम्ब्रेला स्कर्ट है ये।
हाँ।
इसको अभी बेल्ट लगाएंगे ऊपर तो ये अम्ब्रेला स्कर्ट की तरह आ जाएगा।
हम्म। ये छोटे छोटे ही आप बना रहे हो, कुछ बड़ा दिखाइएगा।
मैंने खुद पहन रखा है।
खुद पहन रखा, खड़े होके दिखाइएगा जरा। कितना टाइम लगा इसको बनाने में?
एक घं-, एक घंटा लगा था क्योंकि फर्स्ट टाइम बनाया था तो इसलिए।
फर्स्ट टाइम बनाया था एक घंटा। बड़े होके क्या बनना है आपको?
मुझे टेलर अपना मतलब शॉप खोलनी है, अपनी बुटीक खोलनी है मुझे।
नाम क्या है बेटा आपका?
अलशिफा।
अलशिफा, कहाँ से आते हो आप?
मैं चालीस नंबर गली से।
चालीस नंबर। क्या बना रहे हो आप?
मैक्सी।
मैक्सी बना रहे हो?
हाँ।
कब से आप यहाँ पे आ रहे हो? कितने दिन हो गए?
तीन तीन महीने हो जाएंगे बीस तारीख को।
तीन महीने हो जाएंगे बीस तारीख को। अच्छा, आपको यहाँ पे जब आपने एडमिशन लिया तो कुछ सर्टिफिकेट की बात हुई थी? सर्टिफिकेट मिलेगा आपको?
हाँ हाँ, तीन महीने बाद मिल जाएगा।
अभी तक और क्या क्या आपने बनाया है?
बहुत सी चीज़ें बना ली हैं।
जैसे?
जैसे धोती शलवार, कमीज़ और वो कोटी, हैंकी सब।
सब कुछ सिखाया है मैम ने। अच्छा, घर से जब आप आते हो तो पापा मम्मी या कोई बड़ा भाई बहन रोकता तो नहीं है आपको यहाँ आने के लिए?
नहीं नहीं, कोई नहीं।
सब कुछ फ्री में मिल रहा है यहाँ पे? कोई दिक्कत तो नहीं हो रही?
नहीं नहीं, कोई दिक्कत नहीं हो रही।
नाम क्या है आपका?
फ़िज़ा।
फिजा, कहाँ से आते हो आप?
चवालीस नंबर गली से।
कितना टाइम हो गया यहाँ पे?
बीस तारीख को तीन महीने हो जाएंगे।
बीस तारीख को तीन महीने हो जाएंगे। ये सिल क्या रहे हो आप?
समीज।
समीज सिल रहे हो। और क्या क्या अभी तक आपने सीखा है?
धोती शलवार, पटियाला शलवार और हैंकी हैंकी सब सिल रहे हैं।
सब सीखा है। अच्छा, ये जो आप सीखते हो कपड़े पे, कपड़ा यहाँ से मिलता है या आप घर से लेके आते हो?
यहाँ से मिलता है।
सब कुछ यहाँ से मिलता है। अच्छा, एडमिशन से पहले फीस का क्या था, कुछ बताया इन्होंने?
जी।
क्या फीस क्या ली थी इन्होंने?
हंड्रेड रुपये।
नाम क्या है आपका?
अफशानूर।
कहाँ से आते हो आप?
उनतालीस नंबर गली से।
कब से आ रहे हो यहाँ पे आप?
एक महीना हो गया मुझे।
एक महीना हो गया। एक महीने में क्या क्या सीखा आपने?
बहुत कुछ सीख लिया।
जैसे कि?
जैसे कि पटियाला शलवार, धोती शलवार, लॉन्ग कमीज़, शमीज़, सब चीज़ सीख ली है। अभी मैं ट्राउज़र सिल रही हूँ।
दिखाइएगा कि एक ट्राउज़र सिलने में या एक कपड़े सिलने में कितना टाइम ले लेते हैं?
एक घंटा।
एक घंटा लग जाता है। अच्छा, और आपने क्या क्या बनाया? आपका नाम क्या है पहले बताइएगा।
समरीन।
समरीन, क्या क्या बनाया आपने?
धोती शलवार बनाई है, शमीज़ और पटियाला।
दिखाइएगा ज़रा।
ये धोती बनाई है और ये शमीज़ बनाई है
अच्छा, और? अच्छा, और क्या बनाया आपने?
और मतलब स्कर्ट वगैरह।
दिखाइएगा अगर है आपके पास तो।
जी।
कितना टाइम हो गया आपको वैसे?
एक महीना।
एक महीना हो गया है।
जी।
कहाँ से आ रहे हो आप?
हम बाजू वाली गली से।
अच्छा, आप आते हो यहाँ पे, घर से परमिशन मिलती है आने के लिए?
जी।
कोई रोक टोक तो नहीं है?
नहीं।
अच्छा, आगे चल के क्या करोगे आप? ये सिलाई विलाई सीख रहे हो, अपना बुटीक डालोगे, अपने लिए सीख रहे हो या फिर आगे चल के इसी में आपको काम करना है?
इसी में काम करेंगे, इसकी शॉप भी खोलेंगे।
इसकी शॉप खोलोगे? घर से परमिशन मिल जाएगी?
जी।
प्यारे प्यारे ये कपड़े आपको दिख रहे होंगे, कितनी मेहनत और लगन से ये बच्चे बना रहे हैं। इनकी मेहनत के पीछे ये हुनर देने वाला कौन है, बात करेंगे। मैम, आपका नाम क्या है?
शबिस्ता।
मैम, कितना टाइम लगता है, कितने बच्चे आते हैं यहाँ पे सीखने के लिए?
फोर्टी।
फोर्टी बच्चे आते हैं। अभी तक आपका एनजीओ जब से शुरू हुआ है, आप यहाँ कब से काम कर रही हैं?
मैं यहाँ से एक साल हो गया मुझे।
एक साल हो गया है। एक साल में जितने बच्चे यहाँ पे सीख रहे हैं, इनमें से कोई आगे निकला?
हाँ जी, बहुत सारे बच्चों ने अपनी बुटीक कर ली है और चला भी रहे हैं बुटीक काफ़ी अच्छे से।
हम्म।
और अब आगे इन लोगों को भी यही है कि मतलब ये बुटीक चलाएं आगे चल के।
अच्छा मैम, जैसे ये बच्चे हैं बड़े टैलेंटेड हैं, काम जैसे इनका दिख रहा है, तो जैसे ये है या कोई और है, इन्होंने कपड़े बनाए, सीख लिया, अच्छे से काम सीख लिया, तो क्या आप अपने इस ट्रेनिंग सेंटर में उनको एज अ टीचर रखते हो?
बिल्कुल रखते हैं, जो हमारे स्टूडेंट्स होते हैं और बहुत ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं, हम उन्हीं को टीचर रख लेते हैं।
ये मुहिम जो चली इतनी अच्छी, बच्चों को ना ही यहाँ पे छोटी बच्ची नहीं है, बड़े लोग भी हैं जो सीख रहे हैं। कब से, मतलब कितने टाइम से यहाँ पे और भी ऐसा सेंटर है या नहीं?
जी है।
एक सेंटर और है। यहाँ पे फीस का क्या प्रावधान है?
फीस तो बस ये है कि हंड्रेड रुपीज़ ही है, बाकी फ्री ऑफ कॉस्ट है, बाकी कुछ कुछ भी नहीं है। और माशाल्लाह बहुत सारे बच्चे आते हैं यहाँ पर सीखने के लिए, ज़्यादातर आते ही हैं बच्चे यहाँ पे।
अच्छा, ऐसा ऐसा तो नहीं है कि जहाँ जिनसे भी मैंने बात की है सब इस्लाम और वैसे अभी तक मैंने किसी हिंदू बच्चे का नहीं सुना है, क्या हिंदू बच्चे भी आते हैं यहाँ पे?
नहीं, वो नहीं, सिर्फ मोमडन ही है
बस। नहीं, एनजीओ जो काम करती है केवल इस्लाम में जो बच्चे हैं, मोहम्मडन है, उन्हीं के लिए बात करती है या उन्हीं के लिए काम करती है? सारे बच्चे कोई भी धर्म जाति मायने नहीं रखते।
कोई कोई भी रिलीजन हो, हमारा ये भेद, कोई भेदभाव नहीं है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कोई भी हो, हमें मतलब है सिखाने से, और हमारे उसमें सारे का उसके बच्चे आते हैं।
अच्छा, अभी तक कौन सा ऐसा बच्चा होगा जो यहीं से सीखा है और यहीं पे सिखा रहा है? कोई ऐसा बच्चा है यहाँ पे मौजूद है?
नहीं, अभी तो यहाँ पे स्टार्ट है, इसलिए अभी यहाँ पे ऐसा कोई बच्चा है नहीं, लेकिन हमारा जो दूसरा सेंटर है उसमें हैं ऐसे बच्चे।
अच्छा, यहाँ पे जो आपका सर्टिफिकेट का है, कितने महीने बाद मिलता है और क्या वो वैलिड रहता है कि कहीं से वैलिड है कि कहीं जाएंगे तो वो सर्टिफिकेट का यूज़ हो जाएगा?
हाँ, सर्टिफिकेट वैलिड रहता है, वो कहीं पे भी जाएंगे तो वो काम करेगा।
जैसे बहुत सारी अ, सरकारी वैकेंसी भी निकलती है, वहाँ पे होता है कि क्या जो सर्टिफिकेट है वो वैलिड है, सरकार उसको अप्लाई सरकार की तरफ से वैलिड किया जाता है?
वो हाँ, सरकार की तरफ से वैलिड किया जाता है वो, और कहीं पे भी आप किसी भी जॉब में लगा सकते हैं उसको।
अच्छा मैम, जैसे अ, आपकी मुहिम चल रही है, आपका पूरा सेंटर चल रहा है, यहाँ पे ये इतने सारे बच्चे आते हैं, इनको इन्फॉर्मेशन इनको कैसे पता चलता है कि यहाँ पे आप कोई जागरूकता वो अभियान चलाती हो कि एनजीओ चल रहा है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप आइए और सीखिए?
ये ऐसे चलता है कि जैसे जो भी एडमिशन होता है, मान लीजिए एक बच्चा हमारे उसमें आया है, वो एक से ना दस जगह बताता है कि बहुत अच्छा सेंटर है, वहाँ पे इतना अच्छा सिखाया जा रहा है, तो इस तरह से हमारे बच्चे बढ़ जाते हैं।
अभी हमने बात की इस एनजीओ के बच्चों से जहाँ पे ये सिलाई का काम सिखाया जाता है। अब हम यहाँ के ओनर से जिनका ये घर है उनसे बात करेंगे। मैम, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम है शबाना, मैं ऑनर हूँ इस मकान की और मैं एनजीओ से जुड़ी हुई हूँ। वैसे मैंने शुरू से सोशल वर्क किया, लेकिन मैं एनजीओ से अभी दो साल से जुड़ गई हूँ और मुझे अच्छा लगता है कि सब बच्चों के साथ मैं मतलब भलाई करूँ, अच्छा करूँ, इन्हें पढ़ाऊँ लिखाऊँ और इनको आगे बढ़ाऊँ। हर तरीके से मैं इनकी मदद भी करना चाहती हूँ, मदद भी करती हूँ, बुक्स वगैरह भी, और जो भी है मुझसे बन सकता है मैं वो सब करती हूँ इन बच्चों के साथ में। सारा दिन माशाल्लाह से इसी में लगे रहते हैं, हमारा यही काम है और हमें अच्छा लगता है कि हम सबके साथ समाज सेवा करें।
बहुत अच्छा लगा मैम, ऐसे लोग बहुत कम होते हैं जो बच्चों को निस्वार्थ भाव से उनकी एजुकेशन को लेके उनको आगे बढ़ाने के लिए तालीम देते हैं और उनका हर एक संभव प्रयास करते हैं, मदद करते हैं कि वो बच्चे आगे बढ़े। और हम अपने इस प्रोग्राम में अब आगे चलेंगे और जानेंगे बच्चों के बारे में। अब ज़रा दिल्ली के नूर नगर की तस्वीर भी देख लीजिए। देखने में ये एरिया पूरी तरह से slum नज़र आता है, लेकिन शिखर सेवा संगठन की जो पहल इस एरिया में बेटियों को शिक्षा दे रही है वो वाकई काबिलियत तारीफ है। ये संगठन यहाँ के बच्चों को फ्री में शिक्षा देता है और उनकी सभी ज़रूरत को पूरा करने का हर संभव प्रयास करता है। यहाँ पे उम्दा एकेडमी कहीं है?
हाँ, उम्दा एकेडमी आई थिंक आगे है यहाँ पे।
आगे है यहाँ पे। और क्या यहाँ पे कोई नेता वेता नहीं आते हैं? इलेक्शन टाइम में आते हैं? गंदगी देखिए कितनी पड़ी हुई है।
देखिए मैम, ये है कि ये तो एक जगह की आप बता रहे हैं, दिल्ली में तमाम एनसीआर में काफ़ी जगह आप देखेंगे तो काफ़ी जगह पे यही स्थिति है। स्लम्स क्लस्टर हर कहीं पे ऐसे ही तो काफ़ी फिर भी सही है, लेकिन इससे भी ज़्यादा गंदी हालत है लोगों की।
तहजीब की मिसाल गरीबों के घर पर है, दुपट्टा फटा है लेकिन सर पर है। मैडम आपका नाम क्या है?
जासमीन।
जासमीन, कब से रह रही है यहाँ पे? कितना टाइम हो गया?
या पंद्रह सोलह साल हो गए मेरी शादी को, जब से ही रह रहे हैं यहाँ पे।
सोलह साल हो गए। यहाँ पे कोई एकेडमी वगैरह है, उम्दा एकेडमी, जहाँ बच्चों को पढ़ाया जाता है?
हाँ, यहाँ पे है।
कैसी है?
सही है, बच्चे सही पढ़ते हैं वहाँ पे।
कितने क्लास तक के बच्चे पढ़ते हैं?
ये हमारी आलिया, ये रही, छः चार पाँच साल की है आलिया, वो पढ़ते हैं दोनों छः साल।
पढ़ाई अच्छी होती है वहाँ पे?
हाँ, पढ़ाई अच्छी होती है।
और पढ़ाई के साथ साथ और क्या कुछ कराते हैं अलग से?
हाँ, सिलाई उलाई भी होती है, जैसे और लड़कियाँ चली जाएं, औरतें चली जाएं, सिलाई होती है।
अच्छा, सब कुछ होता है, पैसे भी लेते हैं क्या?
पैसे वैसे नहीं लेते।
फ्री में कराते हैं। बाबू पढ़ने जाते हो? क्या नाम है?
Sufiyan. Sufiyan.
अच्छा, एबीसीडी आती है? सुना दो जरा इसी बात पे।
A B C D.
हाँ,
बी.
ये है एजुकेशन का सिस्टम। भैया ऐसे पढ़ेगा इंडिया और ऐसे पढ़ेगा। आपको लग रहा है कि ऐसी पढ़ाई में इंडिया बढ़ पाएगा? ये भविष्य है कल का, ये बच्चे भविष्य है। आइए आगे चलते हैं, बात करते हैं। अम्मा क्या नाम है आपका?
रेशमा।
रेशमा। कहाँ घर कौन सा है आपका?
ये है।
दुकान चलाती है?
हाँ तो क्या करें, बच्चों का पेट भरने खातिर करना पड़ेगा। पाँच परानी का खर्चा, कमाने वाला कोई नहीं, तो भैया पेट भरने के लिए तो कुछ करना पड़ेगा।
हाँ। अच्छा, घर में कितने बच्चे हैं आपके?
हमारे पास तीन बच्चे हैं, दो लड़की अब फिलहाल दो ससुराल में हैं।
लड़कियां कितनी हैं? अच्छा, दो की शादी हो गई है, दो छोटी बच्चियां हैं। पढ़ाई कहाँ तक कराई?
पढ़ाई करवाई, एक की नौवीं क्लास पढ़ी है और एक आठवीं क्लास।
आगे क्यों नहीं पढ़ाया?
आगे गरीबी है, खाने को नहीं था तो कहाँ से पढ़ाते।
एनजीओ चल रही है यहाँ पे, पढ़ाई वढ़ाई तो पढ़ा रहे हैं, उसके बाद
वह हमने भेजा नहीं।
ऐसा तो नहीं है कि बेटी है तो नहीं पढ़ाएंगे, बेटा होगा तो चलो।
बेटी बेटा में फर्क नहीं समझा।
कहाँ तक पढ़ा है बेटा?
नाइन्थ। एट।
एट क्लास तक। नाम क्या है?
गुलिशा।
सपने क्या थे आपके,
टीचर का।
कैसे पूरे होंगे?
अब तो कोई इरादा ही नहीं है।
ऑनलाइन क्लासेस वगैरह होती हैं, मोबाइल वगैरह होगा ना?
मोबाइल है कीपैड का।
कीपैड का मोबाइल है। सरकारी स्कूल तो है,
स्कूल है पर उतनी वो नहीं है।
वहाँ कोई पढ़ाई नहीं होती है?
तो कोर्स नाइन्थ के बाद तो अपने आप से लेनी पड़ती है।
सरकारी स्कूल है, दावे बड़े हैं, सरकारी स्कूल है भैया, पढ़ाई बहुत अच्छी होती है, प्राइवेट स्कूल फेल है, लेकिन पढ़ाई के नाम पे आपने देखा बात किया, सरकारी स्कूल है लेकिन पढ़ाई से कोई मतलब नहीं है। हम लोग पहुंच चुके हैं उम्दा इंस्टीट्यूट जो है, इनकी एकेडमी है। यहाँ बात करेंगे, बच्चों से मिलेंगे, कैसी पढ़ाई है। गुड आफ्टरनून, कैसे हो आप सब? आइए बात करते हैं, इतने सारे बच्चे हैं, प्यारे प्यारे बच्चे हैं, इनसे बात करते हैं। बेटा नाम क्या है आपका?
नासरीन।
नासरीन। कौन सी क्लास में पढ़ती हो?
तीसरी।
तीसरी में। क्या क्या पढ़ लिया? ये क्या पढ़ रहे थे? मुझे भी पढ़ के बता दो, मुझे आता नहीं है, सिखा दो मुझे। ये क्या है बता दो, क्या लिखा हुआ है? कौन सी मैम पढ़ाती हैं? कौन सी मैम पढ़ाती है बेटा? अच्छा, आपका नाम क्या है बाबू?
चांदनी।
शालिनी नाम है, बड़ा प्यारा नाम है। कौन, कितने साल के हो बेटा आप?
छः।
छह साल के हो। कौन सी क्लास में पढ़ रहे हो?
पहली।
पहली क्लास में पढ़ रहे हो। क्या क्या पढ़ लिया अभी तक?
गिनती, ए बी सी डी, आसनार, कासे कबूतर और इसके अलावा कुछ नहीं।
हाँ हाँ, चलिए अब जानते हैं, एक छोटी सी प्यारी सी बच्ची है, एकदम बिल्कुल मेकअप वेकअप में। बाबू नाम क्या है आपका?
मरियम।
मरियम नाम है। कितने साल के हो?
आठ साल की।
आठ साल की हो। अरे, इतना सारा मेकअप किसने लगाया?
मम्मी।
मम्मी ने। क्या क्या के लगाया था मम्मा ने?
बोले थे कि डांस होगा स्कूल में, इसलिए।
अच्छा, डांस होगा स्कूल में इसलिए लगाया। अच्छा, कहाँ कितना तक पढ़े हो?
ऐसे लेके जाता।
अच्छा, कोई पोयम वगैरह याद है आपको? सुना दो फिर।
कहीं एक बुढ़िया थी जिसका नाम नहीं था कुछ भी, वह दिन भर खाली रहती थी, काम नहीं था कुछ भी, काम ना होने से उसको आराम नहीं था कुछ भी, दोपहरी दिन न रात सवेरे शाम नहीं थी कुछ भी।
अरे वाह, अरे वाह, इतनी प्यारी कविता सुनाई तो डर क्यों रही हो?
थैंक यू.
डर क्यों रहे हो बाबू? अच्छा, यहाँ पे मैम अच्छे से प- पढ़ाती है, डांटती हैं? पिट्टी तो पड़ती होगी, डंडे तो खाई होगी, होमवर्क पूरा कर लेती हो सारा?
नहीं। हाँ।
लड़कियों से तो खूब ढेर सारी बात कर ली, एक छोटे नवाब बैठे हैं, नाम बताना बेटा अपना।
सुफियान।
सुफियान, कौन सी क्लास में हो?
मैम पहली।
पहली क्लास में हो। अच्छा, सपने क्या है, क्या बनना चाहते हो बड़े होके?
मैम हाफिज जी।
हाँ, हाफिज जी बनना चाहते हो।
हाफिज जी।
अच्छा, और कुछ नहीं? डॉक्टर, इंजीनियर, साइंटिस्ट ये सब नहीं बनना?
मैम
क्यों नहीं बनना? पैसे नहीं कमाने?
कमाने। आपका नाम क्या है बेटा?
मैम ईशा.
ईशा नाम है।
Yes ma'am.
कौन सी क्लास में हो?
Ma'am seventh.
Seventh में हो। अभी तक क्या कुछ पढ़ाई की है, क्या क्या सिखाया मैम ने?
Ma'am मैम ने हमें मतलब एक्टिविटीज़ भी सिखाई हैं और और हमने पढ़ाई भी करी थी और हम मतलब यहाँ पे आते हैं सेंटर में और ये बुक्स हमें मिलती हैं फिल करने के लिए।
हाँ, ये बुक्स वगैरह सब यहीं से प्रोवाइड होती है?
यस मैम, हमें यहीं से मिलती है और हमें फिल करने के लिए सीखने के लिए मिलता है, मैम देती हैं।
और अच्छा, यहाँ पे स्कूल भी तो होंगे, वहाँ जाते हो आप जब खुले थे स्कूल?
यस मैम, जाते थे।
पढ़ाई कैसी होती थी वहाँ? अच्छी होती थी कि यहाँ अच्छी होती थी?
मैम यहाँ पे भी अच्छी होती है, वहाँ पे भी अच्छी होती थी।
वहाँ पे अच्छी होती थी। सरकारी स्कूल में जाते थे या प्राइवेट में?
मैम सरकारी।
सरकारी स्कूल में जाते थे। अच्छा, आप क्या सुनाना चाहेंगे?
Ma'am poem.
सुनाना।
सर्दी आई सर्दी आई, ठंड की पहने वर्दी आई, सबने लादे ढेर से कपड़े, चाहे दुबले चाहे तगड़े, नाक सभी की लाल हो गई, सुकड़ी सबकी चाल हो गई, सिटुर रहे हैं, हाँफ रहे हैं, दौड़ रहे हैं, हाँफ रहे हैं, धूप में दौड़ें तो भी सर्दी, छाँव में बैठे तो भी सर्दी, बिस्तर के अंदर भी सर्दी, बिस्तर के बाहर भी सर्दी, इतनी सर्दी किसने कर दी, अंडे भी जम जाए जर्दी, जाड़ा है मौसम बेदर्दी। Thank you.
ये तो हो गई बच्चों की पढ़ाई की बात। यहाँ पे पार्लर कोर्स भी कुछ ऐसा दिख रहा है करते हुए, आइए बात करते हैं उनसे। नाम क्या है आपका?
शाहीन।
शाहीन। यहाँ पे आप पार्लर कोर्स करते हो, सीखते हो, सिखाते हो?
सीखते हैं।
कितना टाइम हो गया आपको?
अभी स्टार्टिंग है।
कितना, फिर भी कितना?
एक महीना।
और क्या क्या कोर्स है? कौन सिखाता है?
इसमें ये हमारी रहनुमा मैम है, ये सिखाती है मैं एक पार्लर का कोर्स।
अच्छा, चार्जेस वगैरह लिए यहाँ पे?
नहीं।
फ्री ऑफ कॉस्ट है?
जी।
सर्टिफिकेट वगैरह?
आ, जैसे हम कर लेंगे, पूरा कंप्लीट हो जाएगा हमारा कोर्स, तब उसके बाद मिलेगा।
मैम आपका नाम क्या है?
फ़िज़ा ज़हरा।
अच्छा, ये पूरा मसाज का मज़ा जो ले रही हैं आप, आप सीखती भी हैं या फिर आप सिखाती हैं?
सीखती भी हूँ मैं, सिखा मतलब कि सीख रही हूँ अभी और करा दूँगी।
मतलब अभी सीख रही हैं तो पूरा मज़ा ले लेंगी आप?
जी। <laughs> दिन है।
कितने टाइम का ये कोर्स है आपका?
जी अभी तो मतलब कि सिक्स मंथ का है।
उसके बाद का क्या, उसके बाद क्या सोचा है करने के लिए?
उसके बाद देखते हैं, मतलब कि सिलाई आती है, अभी पूरी नहीं आती, अभी सीखेंगे सिलाई।
मतलब सिलाई भी सीख लेंगी, पार्लर भी सीख लेंगी, सब सीख लेंगी, उसके बाद अपने ही फायदे के लिए इस्तेमाल करेंगी या लोगों को सिखाएंगी?
औरों को भी सिखाऊंगी मैं, ये सोच रही हूँ कि मतलब कि औरों के फ़ायदे के लिए भी करूँगी।
आपकी बेटी है?
जी।
क्या सोचा है उसके लिए?
मैंने उसके लिए बहुत कुछ सोच रखा है।
जैसे कि?
इंजीनियर सोच के, इंजीनियर।
इंजीनियर बनाने का सोचा है। आपके शौहर आपको सपोर्ट करेंगे?
जी सपोर्ट करेंगे जी।
लगता है कि बेटी है, ऐसा तो कुछ नहीं है कि बेटी है बेटा नहीं है तो आगे बढ़ाने की क्या ज़रूरत, घर में रहे चौका बर्तन करे?
नहीं नहीं, ऐसे नहीं है, कहते हैं कि मतलब कि कहते हैं जॉब कराऊंगा मैं।
आपको किसी योजना का अभी तक लाभ मिल पाया है?
जी नहीं।
खाली योजनाएं कहने के लिए, लाभ देने के लिए नहीं है?
जी नहीं, अभी कोई लाभ नहीं, बस वो लॉकडाउन में बस थोड़ा बहुत जो मिला बस वही, और कुछ भी नहीं।
नाम क्या है बेटा आपका?
हम कशिश।
कशिश नाम है। नाम तो बहुत प्यारा है और सुंदर भी आप बहुत हो।
कौन सी क्लास में पढ़ते हो?
मैम फिफ्थ।
फिफ्थ में पढ़ते हो। कितना कुछ पढ़ लिया है?
सब कुछ।
सब कुछ पढ़ लिया है। अच्छा, बड़े होके क्या बनना है?
Ma'am teacher.
बोलो।
तितली उड़ी बस पे चढ़ी, सीट न मिली तो रोने लगी, कंडक्टर बोला आजा मेरे पास, तितली बोली हट बदमाश।
किसके लिए बना रही हैं?
ऐसे ही किसी कोई पहन लेगा जिसका आएंगे ये।
मतलब किसी के लिए भी बना देंगी, आ जाए बस। इस उम्र में सीखने की चाहत कब आई? आपको लगा कि नहीं सीखना चाहिए?
हाँ, मुझे लगा कि सीखना चाहिए, घर बैठे बैठे क्या करूँ।
आपका नाम क्या है?
रिहाना।
रेहाना, क्या बना रही हैं आप?
मैं ये कमीज़ बना रही हूँ।
किसके लिए बनाई है?
अपनी बेटी के लिए।
अपनी बेटी के लिए। कितने साल की बेटी है आपकी?
नौ महीने की।
नौ महीने की। उसके लिए क्या सपने संजोए आपने? क्या बनाएंगी? बड़ी होगी तो क्या बनाएगी?
टीचर।
टीचर बनेगी। पढ़ाई कराएंगी?
इंशाल्लाह ज़रूर।
बच्चे हैं, हर एज ग्रुप के बच्चे हैं, कोई छोटा है पाँच साल का है, कोई दस साल का है, और यहाँ पे एक साथ आप ये सारी क्लासेस चलाती हैं, आपको दिक्कत नहीं होती है?
दिक्कत तो होती है, लेकिन हमने इनको डिवाइड किया हुआ है कि जैसे कि हमारे यहाँ दो बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक के जो बच्चे आते हैं उसमें नर्सरी से फिफ्थ तक के बच्चे आते हैं और उसका हम एक बैच इधर चलाते हैं, एक बैच इस साइड चलता है हमारा इस बोर्ड पर, फिर इधर वो बच्चे बैठते हैं जिनको बिल्कुल लिखना नहीं आता, जिनको है हम खुद अपने हाथ से लिखाते हैं, और जिनको लिखना आता है और जो थोड़ा बहुत मतलब हम लिखवाते हैं वो उस वाले ब्लैक बोर्ड पे, तो वो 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 वाले बच्चे होते हैं फिफ्थ के के अंडर ही होते हैं, जिनको थोड़ा थोड़ा समझ आता है पढ़ना और वो लिख सकते हैं। हाँ,
यहाँ पे बच्चे मौजूद हैं, पार्लर का भी कोर्स चल रहा है, इधर बच्चे दूसरे क्लास के हैं, इधर बच्चे दूसरे, पीछे सिलाई, डिस्टर्बेंस होती होगी कि छोटे बच्चे हैं वो तो जहाँ पे अट्रैक्टिव चीज़ें दिखती हैं उधर मुड़ जाते हैं कि पार्लर चल रहा है या कुछ ऐसा चल रहा है, क्या हो रहा है, लो मैं देखूं, पढ़ाई में फिर ध्यान नहीं लगता है। तो कैसे उन बच्चों को आप?
हाँ, मैं ये आपने गुड क्वेश्चन किया है। मैं ये बताना चाहूँगी कि दो बजे से लेकर जो साढ़े तीन बजे की क्लास होती है वो स्टडी की होती है ओनली, उसमें हमारे स्टिचिंग वाले या पार्लर वाले कोई बच्चा यहाँ आता नहीं है।
बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए केवल एनजीओ ही नहीं, उनके माँ-बाप भी पूरा सपोर्ट करते हैं। एनजीओ में फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाई दी जाती है, केवल पढ़ाई नहीं, सिलाई कढ़ाई पार्लर हर कोर्स कराया जाता है कि बच्चे अपने भविष्य को उज्जवल बनाएं, आगे बढ़ें। बात करेंगे नदीम जी से, आपसे हम पहले भी बात कर चुके हैं। सर, ये सोसाइटी slum एरिया है, इतने पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, एजुकेटेड लोग नहीं हैं, आप एक एनजीओ के माध्यम से इन बच्चों को शिक्षित कर रहे हैं, क्या-क्या परेशानियां आती हैं, कैसे मैनेज करते हैं यहाँ के लोगों को?
देखिए, हमने बताया था आपको कि जब तक कि हम सब जगह बच्चों को एक जैसे मौके फ़राहम नहीं कराएंगे, जब तक कि हम सोसाइटी डेवलपमेंट की बात नहीं कर सकते। यहाँ पर काम करना और ज़्यादा आसान है। ये बच्चे बहुत इच्छुक रहते हैं पढ़ाई लिखाई के। यहाँ पे इनकी जो ख़ास तौर पे मदर्स हैं, आपने देखा होगा वो बच्चों को लेके यहाँ आती हैं, तो इससे आपको पता लगता होगा कि ये लोग चाहते हैं कि ये भी कुछ सीखें, आत्मनिर्भर बनें और ज़िंदगी में कुछ अच्छा काम करें और तरक्की करें।
सर, एक सवाल मेरा और उठता है, सरकारी फंड मिलता है आपको, सपोर्ट करती है सरकार या नहीं करती है? आप ये कैसे चीज़ें मैनेज करते हैं, क्योंकि आपकी कई संस्थाएं चलती हैं, अलग-अलग एनजीओ हैं, यहाँ पे आपके ब्रांच हैं, कैसे मेंटेन करते हैं इतने बच्चों का? क्योंकि आप कपड़े भी अगर, अ, स्टिचिंग के लिए कपड़े भी प्रोवाइड कराते हैं, पढ़ाई के लिए बुक्स भी प्रोवाइड कराते हैं, कैसे मेंटेन होता है?
देखिए मैम, हम लोगों का ज़्यादातर काम जो है कॉरपोरेट्स के साथ है। सी एस आर एक्टिविटीज़ के अंडर में हम लोग कॉरपोरेट जो है हमें सपोर्ट करते हैं। ख़ासतौर पे जो उम्दा अकेडमी है, ये सोनालिका डेवलपमेंट सोसाइटी हमें जो है वो सपोर्ट कर रही है।
अच्छा, लास्ट में चलते चलते कुछ ऐसा मैसेज देना चाहेंगे आप ऐसे बच्चों के लिए या ऐसी सोसाइटी में कि लोग आगे बढ़ें और कुछ अलग करें बच्चों के लिए?
मैं सबसे यही कहना चाहूँगा कि सब लोग मिलकर एक प्लेटफॉर्म पर आएँ और ऐसे बच्चे और ऐसे महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए हम सब मिलकर कोशिश करें ताकि एक हम आत्मनिर्भर भारत का निर्माण कर सकें।
इससे सरकार की नाकामियां जग जाहिर होती हैं। आर्थिक तंगी के चलते ये गरीब तबका इतना मजबूर है। एनजीओ शिखर जैसी लाख होंगी, लाख एनजीओ इनका सपोर्ट करती हैं, लेकिन आर्थिक तंगी और ये मजबूरी इनको अपने बच्चों को ना पढ़ाने पर मजबूर कर देती हैं। आप सरकार से और अथॉरिटी से मेरी यही अपील है कि ज़रा ध्यान दे मैडम, ध्यान दे सरकार, केवल वोट बैंक बना के ना रखे। जनता है आपको वोट देती है, आपकी सरकार बनाती है, तो इनका ध्यान देना भी आपकी जिम्मेदारी है। कैमरामैन सरताज के साथ मैं नेहा परिहार, NewZ World India.